जंगल की आग, बाढ़, सूखा या फिर समंदर का बढ़ता जलिस्तर जलवायू परिवर्तन दुनिया भर में तबाही फैला रहा है ये समस्या पैदा हुई अमीर और ओद्योगिक देशों की वजह से जिन्होंने जीवाश्म इंधनों को जलाकर खूब तरक्की की और इसकी कीमत परियावरण ने चुकाई जलवायू परिवर्तन के रूप में दुनिया के पच्चपन, गरीब और विकास शील देशों ने बीते दो दशकों में जलवायू परिवर्तन की वजह से 525 अरब डॉलर का नुकसान उठाया है वहां जिन्दगियां बरबाद हो रही है लोगों की रोजी रोटी छिन रही है, जैव विविदता कम हो रही है परियावरण खत्रे में है, उन्हें मदद की जरूरत है इसलिए लॉस और डेमेज फंड बनाया गया है जिसे दुबई में चल रहे, जलवायू समेलन में मनजूर किया गया सबसे पहले यूएई ने 100 मिलियन डॉलर बोला फिर उसके बाद जर्मनी ने, उसके बाद यूरोपियन यून ने बोला, यूके ने बोला, काफी सारे देशों ने बोला तो अभी करीब 700 मिलियन के आसपास फंड कमिट हुआ है लेकिन जो हम जरूरत की बात कर रहे हैं, वो hundreds of billions of dollars में जाता है मतब जो एक study है वो बोलती है कि 290 से 580 billion dollar प्रती वर्ष चाहिए होगा सिर्फ विकासचील देशों में 2030 तक तो हम उस scale की बात कर रहे हैं, उसके सामने तो ये पैसा कुछ भी नहीं है तो काम अभी अधूरा है, लेकिन हम लोगों ने वेलकम इसलिए किया है क्योंकि 30 साल की लड़ाई के बाद हमको ये फंड मिला है, तो वो बहुत ही महत्पूर्ट चीज है हरजीत सिंग क्लाइमिट एक्शन नेटवर्क इंटरनेशनल से जुड़े हैं जो दुनिया के 130 देशों में परियावर्ण के लिए काम कर रहे करीब अठारे सो गयर सरकारी संगठनों का समू है हरजीत सिंग कहते हैं कि फंड मिलने के बाद चुनोती इसे व्यापक स्तर पर ले जाने की है जो समूदाए जो देश अलरी जूज रहे हैं और उनका बिलियन्स ऑफ डॉलर्स का नुकसान हो रहा है उनको पैसा मिलना चाहिए जबकि हकीकत यह है कि यह फॉसल फ्यूल कंपनी जो है यह पैसा बना रही है अगर मैं आपको एक फिगर दूँ तो 2022 में गलोबली इन फॉसल फ्यूल कंपनी ने चार ट्रिलियन डॉलर्स बनाया है का प्रॉफिट जो कि पुछले कुछ सालों में सालाना 1.5 ट्रिलियन होता था इमाजिन करिये कि चुकि तेल और गैस की कीमतें बड़ी हैं तो वो पैसा बना रहे हैं लेकिन उन्हीं की वज़े से यह सारी तबाई हो रही है यह फॉसल फ्यूल की वज़े से और लोगों के पास पैसा नहीं पहुँच रहा है हल ही में जारी कार्बन बजट रिपोर्ट में कहा गया है कि 2023 में कार्बन डायोकसाइड का उतसरजन सबसे उचे इस तर पर पहुँच जाएगा वैज्यानिकों ने आशंका जताई है कि इससे जलवायू परिवर्तन की रफ्तार और तेज होगी और भीशन मौसमी घटनाएं देखने को मिलेंगी इससे तबाही भी बढ़ेगी ऐसे में ना सिर्फ जलवायू परिवर्तन की सबसे जादा मार झेल रहे देशों की मदद करनी होगी बलकि उन्हें ग्रीन एनर्जी को बढ़ावा देने वाली टेक्नोलोजी भी देनी होगी ताकि दुनिया के कार्बन उत्सर्जन को घटाया जा सके भारत ने सब को साथ लेकर चलने की बात कही है हमें संकल्ब लेना होगा कि एनर्जी ट्रांजिशन जस्ट हो, इंक्लूजीव हो, इक्विटेबल हो भी हाओं टुबी इनोवेत्जीव हमें ये संकल्प लेना होगा कि इनोवेटिव टेकनोलोजी का लगाता विकास करें अपने स्वार्थ से उपर उठ कर दूसरे देशों को टेकनोलोजी ट्रांसपर करें क्लीन एनरजी सप्लाई चेन को ससक्त करें भारत और चीन की उर्जा जरूरतें लगातार बढ़ती जा रही हैं सबसे ज़्यादा कार्बन उच्सरजन के मामले में आज चीन पहले नमबर पर है और भारत तीसरे पर पश्च्चमी देश चाहते हैं कि वो भी लॉस एंड डेमिज फंड में योगदान दें लेकिन ये दोनों देश कहते हैं कि वो खुद जलवायू परिवर्तन की वजह से खत्रा जहिल रहे हैं इसलिए वो भी वित्य मदद के हकदार हैं जो भी इस वक्त पल्यूट कर रहा है उसको पैसा देना चाहिए और खास और से जो बड़े पल्यूटर्स हैं लेकिन जब हम अभी हो रहे हैं लॉसन डैमेज की बात करते हैं तो हम हिस्टॉरिकल एमिशन की बात कर रहे हैं जो पिसले 1.500-200 सालों में हुआ है और दोगी करन की वजह से तो ये जो इंडस्टिलाइजेशन है उसकी वज़े से जो एमिशन हुए जो इस वक्त एटमोस्फिर में हैं इसलिए ये तबाईया हो रही है ये जो एमिशन अब हो रहा है पिसले 30-40 सालों से उसका फर्क आने वाले टाइम पे पड़ेगा तो जो पहली जिम्मेदारी है वो अमीर देशों की है उसके बाद जिम्मेदारी आती है बाकी बड़े देशों की जो अब विकासशील देश है और अब उनके पास पैसा है और द्योगिक देशों ने 2009 में सहमती जताई थी कि जलवाईू परिवर्तन के मद्दे नजर विकासशील देशों की मदद के लिए 2020 तक हर साल 100 अरब डॉलर की राशे जुटाई जाएगी लेकिन ये लक्ष आज 2023 में भी पूरा नहीं हो पाया है ऐसे में कुछ जानकार कहते हैं कि अगर लॉस और डैमेज फंड के वादे पूरे नहीं किये गए तो जलवाईू संकट से निपटना और मुश्किल होता जाएगा